चलिए देखते हैं कि एक और ऋणात्मक एक के विभिन्न घातांक लेने पर क्या होता है। पहले हम संख्या एक को लेते हैं और मान लेते हैं कि इसकी घात आठ है। हम इसे दो तरीके से कर सकते हैं। हम यहाँ एक को आठ बार लिखेंगे और फिर उन्हें आपस में गुणा कर देंगे। चलिए इसे करते हैं। तो यहाँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ मतलब एक आठ बार है। अब हम इन्हें आपस में गुणा करेंगे। ऐसा करने पर हमें एक गुणा एक गुणा एक, ध्यान दीजिए, यहाँ इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हम एक को एक से कितनी बार गुणा कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ हमें परिणाम हमेशा एक मिलेगा। आप देख सकते हैं कि हमने एक को आठ बार गुणा किया है, लेकिन अगर आठ की जगह अस्सी होता या फिर आठ सौ होता या फिर आठ लाख होता और अगर हम उन्हें आपस में गुणा करते तो भी हमें एक ही मिलता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि एक की घात कुछ भी हो, उसका परिणाम एक ही होता है। चलिए अब देखते हैं कि एक की घात शून्य क्या होता है। हम जानते हैं कि शून्य को छोड़कर अगर हम किसी भी संख्या की घात शून्य लेते हैं तो हमें परिणाम एक ही मिलता है। हम इसे घातांक की दूसरी परिभाषा के रूप में भी देख सकते हैं, जहाँ हम एक से शुरू करते हैं और ये संख्या हमें बताती है कि हम एक को कितनी बार आपस में गुणा करेंगे। तो यहाँ एक को शून्य बार गुणा करने पर यह एक ही होगा। चलिए इसे और बेहतर तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। तो अब हम संख्या दो को लेते हैं और मान लेते हैं कि इसकी घात चार है। अब यहाँ भी घातांक की दूसरी परिभाषा के अनुसार हम एक से शुरू करते हैं और फिर इसे दो से चार बार गुणा करेंगे। तो ये गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर सोलह होगा। इस प्रकार यहाँ भी अगर हम एक से शुरू करें और फिर हम इसे एक से शून्य बार गुणा करें तो भी हमें यहाँ एक ही मिलेगा। इसलिए शून्य को छोड़कर किसी भी संख्या की घात शून्य लेने पर हमें एक ही मिलता है। चलिए अब कुछ और रोचक उदाहरणों को हल करते हैं। अब हम कुछ ऋणात्मक संख्याओं को लेते हैं। चलिए हम ऋणात्मक एक को लेते हैं और पहले इसकी घात शून्य लेते हैं। एक बार फिर इसी परिभाषा के अनुसार हम इसे भी एक से शुरू करेंगे और फिर इसे ऋणात्मक एक से शून्य बार गुणा करेंगे। इसका मतलब यही है कि हम इस संख्या से गुणा नहीं करेंगे, इसलिए हमें यहाँ केवल एक मिलेगा। चलिए अब ऋणात्मक एक की घात एक लेते हैं।
अब इस ऋणात्मक एक की घात एक को हम इस परिभाषा के अनुसार हल करेंगे और अगर हम इस परिभाषा को इसके संगत यानी कंसिस्टेंट करना चाहते हैं तो हमें इसे भी एक से शुरू करना पड़ेगा और फिर इसे एक से आठ बार गुणा करेंगे, तब भी हमें यहाँ एक ही मिलेगा। चलिए अब इसी तरह ऋणात्मक एक की घात एक को करते हैं। तो यहाँ भी हम एक से शुरू करेंगे और फिर इसे ऋणात्मक एक से एक बार गुणा करेंगे और अब यहाँ हमें ऋणात्मक एक मिलेगा। आइए अब ऋणात्मक एक की घात दो लेते हैं। जब भी हम किसी संख्या की घात दो लेते हैं तो इसका मतलब हम उस संख्या का वर्ग करते हैं। ऋणात्मक एक की घात दो, यहाँ भी हम एक से शुरू करेंगे और फिर इसे ऋणात्मक एक से दो बार गुणा करेंगे, ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक। तो ये किसके बराबर होगा? अब हमारी पहले वाली परिभाषा के आधार पर हम यहाँ एक को हटा भी सकते हैं, क्योंकि ऐसा करने से इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। तो इसका मान निकालने के लिए हम इन दोनों ऋणात्मक एक को आपस में गुणा करेंगे और ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक बराबर एक होगा। आपको यहाँ एक पैटर्न बनता नजर आ रहा होगा। चलिए अब ऋणात्मक एक की घात तीन लेते हैं। ये किसके बराबर होगा? यहाँ भी परिभाषा के अनुसार एक से ही शुरू करेंगे और फिर इसे ऋणात्मक एक से तीन बार गुणा करेंगे। तो ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक, या फिर हम इसे इस तरह भी कह सकते हैं कि हम ऋणात्मक एक को तीन बार ले रहे हैं और इन्हें आपस में गुणा कर रहे हैं, क्योंकि इस एक से हमारे परिणाम पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब ये ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक बराबर धनात्मक एक होगा और फिर गुणा ऋणात्मक एक बराबर ऋणात्मक एक होगा। तो आप यहाँ एक पैटर्न देख सकते हैं। ऋणात्मक एक की घात शून्य बराबर एक है, फिर ऋणात्मक एक की घात एक बराबर ऋणात्मक एक है, और अगर हम इसे ऋणात्मक एक से गुणा करेंगे तो हमें धनात्मक एक मिलेगा, और फिर धनात्मक एक को ऋणात्मक एक से गुणा करने पर फिर से हमें ऋणात्मक एक ही मिलेगा। इस तरह हमें जो पैटर्न मिला है वो ये है कि जब भी हम ऋणात्मक एक की विषम मतलब ऑड घात लेते हैं तो हमें ऋणात्मक एक मिलता है, और जब हम ऋणात्मक एक की सम मतलब इवन घात लेते हैं तो हमें धनात्मक एक मिलता है, क्योंकि ऋणात्मक गुणा ऋणात्मक बराबर धनात्मक होता है। और अगर हमारे पास सम बार ऋणात्मक है तो हमारे पास हमेशा ऋणात्मक गुणा ऋणात्मक होगा, तो यहाँ पर ये इवन है, इसलिए यहाँ हमें धनात्मक एक मिलता है। हम इसे ऋणात्मक एक की घात चार लेकर भी देख सकते हैं।
तो ऋणात्मक एक की घात चार लेते हैं। यहाँ भी हम एक से शुरू करेंगे और फिर इसे ऋणात्मक एक से चार बार गुणा करेंगे। तो ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक गुणा ऋणात्मक एक, जो कि धनात्मक एक के बराबर होगा। अब अगर हम एक की घात दस लाख लेते हैं तो भी ये केवल एक के बराबर होगा। और अगर हम ऋणात्मक एक की घात दस लाख लेते हैं, अब क्योंकि यहाँ हम जानते हैं कि दस लाख एक सम संख्या है, इसलिए यह भी धनात्मक एक के बराबर ही होगा। लेकिन अगर हम ऋणात्मक एक की घात नौ लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे लेते हैं तो ये एक विषम संख्या है, इसलिए ये ऋणात्मक एक के बराबर होगा।